गुट मॉर्निंग दोस्तों, नगमा चैनल में आप सब का स्वगत है, मैं नगमा की अमी आज पेंटिंग का पहला क्लास है, तो मैं सबसे पहले आपको क्या-क्या चीज़े लगती हैं पेंटिंग के लिए वो बताना चाहती हूं सबसे पहले मेरे पास एक पुराना कपड़ा था, सूती का, जो आप देख रहे हैं कि इसमें भी पहले पेंट हो चुका है, तो सिखाने के लिए सबसे पहले हम पुराना कपड़ा ही लेंगे, जो सूती का हो, सूती हो, ठीक है, अब ये कार्बन और ये पैंसिल, ये आपका, यानि कि ड्रॉइंग बुक या कोई भी डिजाइन बुक, जिसे आप देख किये, उसमें से उतार सके इस तरह से, और ये बरस, बरस हम यहां लिए हैं तीन नंबर का, आप देख रहे हैं कि ये तीन नंबर का बरस है, और मैंने शुरुवात करने के लिए ही दो कलर लिए है सिर्फ दो ही कलर से मैं सुरुवात, और मेरे पास एक ब्लू कलर भी है, मैं उसका भी यूज़ करूंगी, जो पुराना है मेरे घर पे पड़ा हुआ है, तो मैंने ये दो ही नए रंग लाए हैं, तो ये दो कलर और एक ब्लू, तीन कलर और एक फ्रेम, फ्रेम आप किसे भी साइच का ले सकते हैं फ्रेम का अलग-अलग साइज आता है और ये सारा आपको समान कपड़ा छोड़ करके आपको कहीं भी जेनरल डिस्टोर में मिल जाएगा और ये मैंने लिया है पानी एक कप तो अब हम सुरू करते हैं बनाने के लिए तो सबसे पहले हम इसको बनाने के अब यहां दिए कपड़े का एक कोना ले रही हूं और हमेशा याद रखेगा आपको इतना यानि के नाप करके एक निशान लगा लेना है कि एतना कपड़ा आपको छोड़ना है चारो तरफ से इधा से भी ताकि आपको सीने में काम आएगा अब आप यहां रखके बनाएं तो मैं सबसे पहले निकाल जाना सबसे पहले आप जगा देखिए कि आपका जगा ठीक होना चाहिए इतना इतना और कार्वन पेपर हम रख लेंगे इस तरह से यह दोनों साइड आप देख रही हैं अब हम ब्राइंग बुक खोलते हैं और आज हमारा सबसे हम यह सारी चीजों को बनाएं यह दीरे दीरे करके तो सबस्क्रीप